हेलो फेंट्स वेरी वेरी गुड मारिंग अभी बज रहे हैं सुभा के आठ और मैंने नहा लिया है पूजा भी हो चुकी है और मैं बनाने जा रही हूँ चाहे तो आज देखिए संडे का जो दिन है वो रैनी डे हो गया है यहां मुझे लग रहा है कि बारिश जो है आ गई ह और गर्मी का जो season है वो आगे चला गया है बढ़ गया है पोस्पोन हो गया है और यहां पर इस्तुती का चल रहा है कहना चाहिए साइन्स का एक्सपरिमेंट का दादी और नानी कहती थी कि जो संख है वो कभी चावल के नीचे नहीं रहता है तो यहां इस्तुती निकल साम को जो है संख छुपा के रखा था चावल से तो संख जो है थोड़ी थोड़ी दिर में ऊपर आते जा रहा है और मैं उसे दबाते जा रही हूं तो science का experiment चल रहा है इस तूती का यहां पर हमें एक packet को open कर रहे हैं वैसे हम देखा जा रहे हैं तो पिछले 20-21 दिनों से हम अपने ही सामन के packet open कर रहे हैं पर अभी कल और आज जो है हमने कुछ सामन order किया था न्यू सामन order किया है उसके packet हम open करें तो चली देखते हैं इस packet में क्या चीज़ है अब है और इसो आप आप आयसा करो क्लासिक मास्की टू नेट तो यह है क्लासिक मास्की टू नेट का नाम सुनते थे तो हमें 1950 का याद आदा था वह वाइट वाला नेट चार लकरी लगाने वाला पर एमोजन से देखिए बहुत ही स्टेंडराइज मतलब मास्की टू कि इसांगजा को तो चलिए इसे हम लगाके भी बताते हैं इस नेट के जो हैओ जोबिंग्स बने हैं इसे जो है अकेले व्यक्ति भी लगा सकते हैं इसली से और यह ट्टैप में हैं काफी अंदर अच्छा इसमें दो डूर दिये हुए है चैन सिस्टम है यदि आपको इसे नेट का इस्तिमाल दिन में नहीं करना है तो आप इसे चैन उपन करके टैक कर सकते हैं उपर इसके डोर को दरवाजे को और कलर भी बहुत प्यारा है और भी इसमें जो है डिफेंट डिफेंट कलर के थे है हमें मश्रदानी जो है एमाजान पे साड़े आठ सा रुपए की पड़ी है तो आपको यदि इस तरह की नेट खरीद नहीं तो आप पर्चेस कर सकते हैं इसके पहले हम लोगों ने जासी से जो राउंड सेप में आती है डबल बेट की वो नेट हमने ऑडर की थी पर उसको लगाने का हमें स्पेस नहीं मिला था इस वह भी हमारे पास जैसे हमने पर्चेस के वह वैसे ही रखी हुई है तो लगता था कि मश्रदानी जब बोलते थे तो वही मन में इमेजिंग आते थी कि बस वह चार कोने में आपको किल लगा के बांध नहीं वाली तो मैं हमें सावाइट करती थी कि वैसे मश्रदानी हमें नहीं लगानी है पर ऑनलाइन में ने देखा तो इस तरह कि मुझे मश्रदानी मिली तो अब जाकर लग रहा कि थाइंक्यू 21st century अगला प्रो आने बाद इस तुतिक साथ में पैरोट का केज भी आएगा और यह इनका प्लेग्राउंड बन जाएगा तो मेरे आज की ब्लॉग में बस इतना ही कल फिर मिलते हैं एक नेक्ट ब्लॉग के लिए तब तक के लिए बाए बाए